इतने यमी टेस्टी sandwich ये बन के तैयार होते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल सोबर sandwich. कोई भी अपने, अगर आप हॉस्टल में भी रहते हैं तो भी आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, कोई भी इसे बहुत ईजीली तरीके से बना के खा सकता है। तो इसको बनाने के लिए बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको लेना है तेल। तेल में आपको डालना है जीरा और राई, दोनों का तड़का लगाना है। जैसे ही वो अच्छे से हो जाए तो उसमें हरी मिर्च और प्याज कट करके डालनी है। यहाँ पे मेरे पास carrot था तो मैंने थोड़ा सा carrot भी कट करके डाला है। आप चाहें तो इस स्टेज में थोड़ी सी कैप्सिकम भी डाल सकते हैं, क्योंकि कैप्सिकम का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे हम इसको अच्छे से सौटे करेंगे। धीरे धीरे हम इसको इसी तरीके से सौटे करेंगे। जैसे ही ऑरेंजिश हो जाए तब इसमें हम ऐड करेंगे आलू। तो जो आलू थे वो बॉइल्ड मैंने पहले से करके रखे थे। यहाँ पे मैं सूखे मसाले डाल रही हूँ, जिसमें मैंने डाला है नमक, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी। बस बस इतनी ही चीज़ें डाल के ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने आलू को अच्छे से मैश किया और मैश करके पूरी आलू यहाँ पे ले ली। यहाँ पे मैंने पाँच medium size की आलू ली थी, क्योंकि मैं तीन लोगों की सर्विंग के हिसाब से बना रही हूँ। तो इसमें जो भी Ingradients मैंने यूज़ किए हैं सब कुछ मैं मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप देख लीजिएगा सारी क्वांटिटी, सारा मेजरमेंट्स। तो चलिए इसे हम आगे आगे बढ़ाते हैं। इसे हम बहुत अच्छी तरीके से सौटे करके चलाएंगे और चलाने के बाद इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। साथ में यहाँ पे मैंने डाला है amchur. Amchur आप इसमें ज़रूर डालिए, थोड़ा सा खट्टापन आता है। अगर आपके घर में amchur नहीं है तो इसे मिस कर सकते हैं, नींबू का रस भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे amchur डालने के बाद भी मैं इसे अच्छी तरीके से पूरा चला लूँगी। देखिए कितना प्यारा कलर निकल के आया है। इस स्टेज में मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा chaat masala. Chaat masala आप इसमें ज़रूर डालिए, क्योंकि sandwich का जो असली टेस्ट है ना वो आता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा chaat masala भी डाला है। मेरा जो आलू फ्राई बनके तैयार हो गया। अब लेंगे हम ब्रेड, बड़े वाले जो sandwich वाले होते हैं, उनकी साइड कॉर्नर्स हम धीरे धीरे एक एक करके निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो दो एक साथ निकाल रही थी तो वो ख़राब हो रही थी, तो फिर मैंने एक एक ब्रेड ली और उसकी कॉर्नर्स निकालना यहाँ पे शुरू करी। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे इनकी कॉर्नर्स अलग की, कॉर्नर्स आपको बिल्कुल धीरे धीरे निकालनी है, नहीं तो ब्राउनिश के साथ वाइट पोर्शन भी निकल जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं, बिल्कुल इसी तरीके से धीरे धीरे आपको ब्रेड की सारी कॉर्नर्स अलग करनी है। यहाँ पे मैंने कुछ ब्रेड की कॉर्नर्स अलग हो गई हैं। अब मैं इसमें लगाऊंगी बटर। ये sandwich बहुत सिंपल सोबर बन के तैयार होगी और बहुत झटपट बनती है, तो इसको आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। यहाँ पे मैंने सारी ब्रेड्स में सिर्फ बटर लगा ली, क्योंकि मेरे हस्बैंड को एकदम सिंपल वाली sandwich पसंद है, उन्हें चटनी नहीं अच्छी लगती, वो सिर्फ बटर वाली खाते हैं, तो इसलिए मैंने उनके लिए वैसी बनाई है। तो यहाँ पे मैंने बटर दोनों साइड अप्लाई किया है और बीच में आलू की फिलिंग जो थी वो कर दी है। तो यहाँ पे उनके लिए तो sandwich मैं बना के रेडी कर लूँगी फटाफट से। तो यहाँ पे मैं दो सेट तैयार कर रही हूँ।
तो दोनों में मैंने अच्छी तरीके से आलू की पूरी फिलिंग कर दी मसाले की और उसके बाद मैं उसको दोनों तरफ से ब्रेड को प्रेस कर दूँगी। तो ये sandwich हमारी बनके यहाँ पे रेडी हो गई। अब बारी आती है इनको रोस्ट करने की। रोस्ट आप इसको किसी भी तरीके से कर सकते हैं, आप चाहे तो इसको डायरेक्ट तवे पे भी रोस्ट कर सकते हैं। मेरे पास सैंडविच मेकर है, इसमें मैंने पहले बटर अप्लाई कर दिया खूब सारा दोनों तरफ, उसके बाद मैं सैंडविच मेकर में इसको रोस्टिंग करूँगी। तो यहाँ पे इसमें मुश्किल से दो मिनट लगता है और बहुत अच्छे से ये तैयार हो जाता है। अब मैं यहाँ पे तैयार कर रही हूँ अपने बेटे के लिए, उसको बहुत सारा सॉस पसंद है तो उसकी सैंडविच में सॉस होना तो बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं बनाती हूँ बटर लगा के सॉस वाली सैंडविच। और कभी-कभी मैं हरी चटनी वाली सैंडविच भी बनाती हूँ, लेकिन घर में लोग कम पसंद करते हैं तो ग्रीन चटनी वाली मैं थोड़ी स्किप कर देती हूँ। आप चाहो तो एक साइड ग्रीन चटनी भी लगा सकते हो। वो सैंडविच भी मैंने शेयर की है ऑलरेडी एक दो साल पहले, तो आप वीडियो देख लीजिएगा। तो यहाँ पे मेरी सैंडविच तो बन के रेडी हो गई है फटाफट से। तो अब मैं इनको, बहुत गर्म है, इसको यहाँ पे आपको बहुत केयरफुल होके बाहर निकालना है। और ये देखिए कितनी अच्छी, बहुत टेस्टी सैंडविच लगती है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। बहुत सिंपल है और खाने में बहुत यमी लगती है। ये देखिए, तो मेरी इतनी सारी सैंडविच मैंने बना के तैयार कर ली है। तो अब मैं मेरे बेटे की भी सैंडविच तैयार करती हूँ, तो उसमें मैं ऊपर से भी उसको थोड़ा सॉस लगा के दे रही हूँ। तो आप लोगों को मेरी सैंडविच की रेसिपी कैसी लगती है आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और उसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। बहुत ही सिंपल सोबर और हर कोई इसको झटपट बना लेगा। तो मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।